हेलो फ्रेंड्स, मैं सीए मोहित पुनेठा आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Tax Gupshup में। होप सब सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे, घर पे ही होंगे। इसी सब बेस्ट विशेष के साथ आज के डिस्कशन को शुरू करते हैं, जहाँ पे हम बात करेंगे Extension के रिगार्डिंग ही, लेकिन हमें थोड़ा सा उसका इन डेप्थ जाना पड़ेगा, बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा कि किस तरीके से जो है इसका इम्पैक्ट जो है हमें देख के चलना है और टू बी में किस तरीके से इसको देखना है। जैसे कि हम सब जानते हैं GSTR-1 और थ्री बी की डेट को एक्सटेंड कर दिया गया, ठीक है। हमने Notification भी डिस्कस करी, ठीक है, उसको हम दोबारा रेफर नहीं करेंगे। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो आप लिंक पे जाके जो है Notification देख लीजिए। Notification number eight oblique two thousand twenty one से लेकर fourteen oblique two thousand twenty one तक सारी उसमें डिस्कशन करिए। अब हमें डिस्कशन जो करनी है बेसिकली हमें, हमने ये देखा कि उसकी डेट को, जैसे GSTR-1 का एग्जांपल लें, उसकी डेट को बढ़ा दिया अप्रैल मंथ की 26 तारीख को कर दिया, उसको 26 तारीख तक एक्सटेंड कर दी, 11 तारीख से 26 तारीख कर दी, 15 दिन बढ़ा दिए। अब हमारा GSTR-2B का जो, हमें टू बी के हिसाब से अपना, अपना क्रेडिट लेना होता है। रूल 36(4 को भी जो है क्यूमुलेटिव कर दिया कि आप अप्रैल और मई का जो है क्यूमुलेटिव इंपैक्ट ले लेना, जैसे लास्ट ईयर लिया था कोविड की वजह से, वहां पे भी उसी तरीके से यहाँ पे भी चेंजेस करे गए। लेकिन समझने वाली बात यह है कि जो कट ऑफ डेट होती है, जो GSTR-2B की कट ऑफ डेट है, वो हमारी 12 तारीख से लेकर 11 तारीख की कट ऑफ होती है। हर महीने 12 से लेकर 11 तारीख तक के जो इनवॉइसिंग होंगे वो वहां पे शो करेंगे, यही होता था। अब उस डेट को अगर बढ़ा दिया गया, अगर अब वो 11 तारीख की Due date से GSTR-1 की Due date 11 तारीख को एक्सटेंड करके 26 तारीख कर दिया, उसके 15 दिन बढ़ा दिए, अकॉर्डिंगली इसी का इम्पैक्ट जो है टू बी में भी लेंगे, ठीक है। अब जब उतना अप्रैल में बढ़ा दिया तो फिर मई में उसका टाइम पीरियड क्या रहेगा, ठीक है। इसी को समझने के लिए आज को, आज हम पोर्टल के थ्रू देखेंगे कि पोर्टल में भी इसके रिगार्डिंग क्या-क्या जो है चेंज करे गए हैं, और वहां पे भी जो है टाइम फ्रेम जो हमारा चलता था, ये 12 से 11 का टाइम फ्रेम चलता था, ठीक है, 11 तारीख का जो मंथली केसेस पे होता था, क्वार्टरली वाले 13 तारीख तक कर देते थे। तो इस तरीके से उसमें भी मॉडिफिकेशन की जरूरत थी टू बी में भी, क्योंकि हमें क्रेडिट ले माना उसको 36(4 को जो है क्यूमुलेटिव कर दिया, लेकिन इम्पैक्ट तो देखना है, तो कहीं ना कहीं हमें उसके पीरियड को, जो उसका कट ऑफ पीरियड था, उसमें भी बदलाव करे गए। तो आइए पोर्टल में रेफर करते हैं, पोर्टल से समझते हैं कि किस तरीके से जो हमारी जो Notifications थे उसका जो GSTR-1 और थ्री बी में जो चेंजेस थे उसका टू बी में क्या इंपैक्ट पड़ा। आइए आइए शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम पोर्टल में चलेंगे, पोर्टल में देखेंगे कि किस तरीके से पोर्टल एक्ट करता है इसके लिए। तो हम अगर हम बात करें अप्रैल मंथ की, पहले हम बात करेंगे अप्रैल मंथ की। तो अप्रैल मंथ की अगर हम रिटर्न देखते हैं तो अप्रैल मंथ की रिटर्न में अगर हम टू बी देखें तो यहाँ पे हमारे को, यहाँ पे वो बताता है form two B shall be available only after cut off date 28/5/2021। यहाँ पे उसने कट ऑफ डेट बता दी, हमने देखा ना उसकी डेट जो है एक्सटेंड कर दी गई थी, कितनी, GSTR-1 के लिए 26 तारीख तक एक्सटेंड कर दी, 26 मई तक। आईएफएफ के लिए जो है 28 तारीख तक एक्सटेंड कर दी, ठीक है। 15 दिन GSTR-1 के लिए बढ़ाए, 15 दिन जो है आईएफएफ के लिए बढ़ाए, ठीक है, बिल्कुल जेन्युइन बात है। तो उसी के हिसाब से यहाँ पे भी टू बी में भी लिख दिया गया कि कट ऑफ डेट भी जो है अब 28 तारीख, 28/5/2021 तक, मतलब जो अगर कहने का मतलब है जो इनवॉइसिंग होंगे वो यहाँ पे फॉलो करेंगे। इसको डिटेल में समझते हैं इसकी एडवाइजरी के थ्रू। यहाँ पे एडवाइजरी में जो है डिटेल में बताया गया कि किस तरीके से जो है इसमें जो है चेंज करा जाएगा। तो एडवाइजरी को देखते हैं। तो एडवाइजरी में क्लिक करने के बाद जो है इसकी Due date, यहाँ पे हमें कट ऑफ डेट जो है इसकी आ, कौन सी केसेस में क्या कट ऑफ डेट रहेगी वो निकल के आती है। अगर normal tax payer monthly basis पे अगर हम बात करें तो वहाँ पे 12 अप्रैल से अब जो पीरियड रहेगा 12 अप्रैल से 26 मई 2021, डेट Extension की वजह से जो है यहाँ पे पीरियड 11 मई की जगह हो गया 26 मई 2021। सेम उसी तरीके से अगर क्वार्टरली फाइलिंग है तो 14 अप्रैल से 28 मई तक का जो है इसका कट ऑफ डेट बन गया। कौन से मंथ का अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, अभी हम कौन से मंथ की बात कर रहे हैं, अप्रैल मंथ की बात कर रहे हैं। नॉन रेजिडेंट टैक्स पेयर के केस में GSTR 5 के लिए इसकी कट ऑफ डेट यहाँ पे भी 14 अप्रैल 2021 से 28 मई 2021। I import service distributor ISD के केस में GSTR 6 जहाँ फाइल होगी वहाँ पे भी कट ऑफ डेट सेम रहेगी 14 अप्रैल 2021 से लेकर 28 मई 2021। और बात रही अगर import from overseas, all import data receive from the tax payer cut off date 28 May 2021, import from cess same case रहेगा। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे जो है जो डेट Extension हुई उस उसके अकॉर्डिंग जो है कट ऑफ डेट में भी जो है चेंजेस करे गए। सेम अगर हम बात करें, अगर हम बात करें मई मंथ की, तो यहाँ पे हम मई मंथ को जब जैसी सर्च करेंगे तो उसके अकॉर्डिंगली हम यहाँ पे टू बी की इसकी कट ऑफ डेट के बारे में क्या बता रहा है कि form GSTR-2B shall be available only after cut off date of 13 जून 2021। यहाँ पे इसकी डेट ऑफ जो है 13 जून, जून 2021। तो यहाँ पे भी अगर हम सेम वे में इसकी भी अगर एडवाइजरी में जाएँ तो एडवाइजरी हमारे को इसकी क्या कहती है, सेम वे में यहाँ पे इसकी जो डेट है यहाँ पे मंथली के केसेस में 27 मई से 11 जून, क्योंकि बैलेंस पीरियड जो रह गया, क्योंकि कुछ पीरियड इसका जो नॉर्मल कट ऑफ डेट का होता था वहाँ पे अप्रैल की डेट बढ़ने की वजह से वहाँ पे पीरियड एक्सटेंड हो गया कट ऑफ का। तो यहाँ पे जो है इसका अगर हम मई मंथ का देखेंगे तो यहाँ पे इसका कट ऑफ डेट पीरियड जो है वो कम हो गया है। वहाँ पे उसका पीरियड वहाँ उस मंथ का बढ़ गया क्योंकि रिटर्न की डेट बढ़ गई, ठीक है, उसका कट ऑफ डेट भी उसी के अकॉर्डिंग बढ़ गया, और यहाँ पे मई का जो है बैलेंस पीरियड जो है उतने से कम हो गया, वहाँ पे उतने, उतने 15 दिन से बढ़ गया, यहाँ पे 15 दिन से कम हो गया। इसी तरीके से हम इसको समझ सकते हैं। तभी तो हमारा रूल 36(4 को भी कहते हैं कि क्यूमुलेटिव बेसिस पे ले लो आप, दोनों एक तरीके से मानेंगे कि दोनों एक ही मंथ है, इस तरीके से हमें ट्रीट करके चलना है।
तो यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पे भी उनतीस मई से तेरह जून तक जो बैलेंस पीरियड है, एनआरटीपी के केस में भी देखेंगे तो उनतीस मई से तेरह जून तक, और आईएसडी के केस में जीएसटीआर सिक्स के लिए भी उनतीस जून से तेरह जून तेरह जून 2021 तक। और अगर हम बात करें इंपोर्ट फ्रॉम ओवरसीज, वहाँ पे भी कट ऑफ डेट तेरह जून 2021। All import data receive from the tax period by the cut off date तेरह जून 2021। सेम ही होगा import from the cess, import data receive from the tax period to by the cut off date तेरह जून 2021। तो अकॉर्डिंगली जो है इसमें कट ऑफ डेट में भी अप्रैल मंथ में और मई मंथ में जो है बदलाव करने की जरूरत थी, थी क्योंकि GSTR-1 की डेट बढ़ गई तो हम उसके अकॉर्डिंगली जो है बदलाव करने की जरूरत है। तो हमारे को अब जो इस अप्रैल मंथ के लिए ध्यान रखना है, वहां पे हमें को हमारे को 26 तारीख का ध्यान रखना है, 28 तारीख का ध्यान रखना है इसी मंथ में, अट्ठा मई के मंथ में 26 और 28 को बहुत ही इससे पहले पहले हमें अपनी GSTR-1 या हम कहें आईएफएफ में डाटा जो है वो पंच करके जो है अपनी फाइलिंग करनी है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है डिस्कशन थी, क्योंकि टू बी में इम्पैक्ट देखना भी बहुत जरूरी था कि टू बी के भी किस तरीके से रिएक्ट करेगा अगर जो है हमारी GSTR-1 की जो है डेट चेंज हो गई हो। तो इसी डिस्कशन के साथ आज की इस वीडियो को क्लोज करता हूँ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल then bye bye, जय हिंद, जय भारत।
होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Notification बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही नया अपडेट डालें आपको वो इमीडिएटली मिल जाए। Thanks for watching.